सिंपल, मतलब जो जो हमने पढ़ा है, जो जो हम करने वाले हैं, वो सारी बातें एज it is आपको बेटा प्रैक्टिकल वर्ल्ड में जाकर खुद बनानी है, खुद बनानी है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स रॉ डेटा के साथ। तो क्लास में बिल्कुल सही समय है इनको सीख लेने का, क्योंकि क्लास के बाद फिर कोई सिखाएगा नहीं। क्लास के बाद एक्सपेक्टेड होगा कि आप सीख कर आए हो, परफॉर्म करो। है सर articleship में कौन सिखाता है? किसी भैया दीदी से पूछना, अपने बड़े, आपको articleship में क्या उन्होंने बिठा के पढ़ाया, सिखाया, पूछना जरा, या सीधा क्लाइंट पे भेज दिया जा भाई ऑडिट कर ले। पहले दो चार महीने तो बड़े टफ होते हैं articleship के। एक छोटी सी मेंटरिंग ले देता हूँ आप लोगों की, आपको हेल्प होगा जब articleship में जाओगे। एक आइस ब्रेकर दे देता हूँ। articleship में ये सोचकर मत जाना कि वहाँ आपको एज अ बच्चा, एज अ स्टूडेंट ट्रीट किया जाएगा। बहुत रॉन्ग परसेप्शन है ये स्टूडेंट्स की, और हमारे में भी थी। articleship में जाकर ये मत सोचना कि आपको एज अ स्टूडेंट ट्रीट किया जाएगा, जैसे आपके सर आपको यहाँ पर एक एक चीज़ समझा रहे हैं, बता रहे हैं, आधा आधा एक एक घंटा लगा रहे हैं आपके साथ एक एक कॉन्सेप्ट के ऊपर। articleship में भी कोई आपके साथ बैठकर आधा आधा घंटा आपको समझाएगा, ये सोच बिल्कुल मत लेकर जाना, वरना सपने वो होता है ना, छम से जो टूटे कोई सपना, यही होगा फिर। फिर आंसू निकलेंगे, जग सूना सूना लागे, जग सूना सूना लागे, कोई रहे ना जब अपना। फिर यही बच्चा यही गाने गा रहा होता है, यही चीज़ की इंस्टाग्राम स्टोरीज आ रही होती है, कह रहा है सर articleship के क्या क्या सपने लिए थे, हाँ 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 प्रैक्टिकल नॉलेज मिलेगी, वो तो किसी ने दी ही नहीं, और छम से हमारे सपने जो हैं वो टूट गए। नहीं होता ऐसा। जितने बच्चे बिग फोर्स में जाएंगे या टॉप ट्वेंटी फर्म्स में जाएंगे, आपको वहाँ का तो मैं बता सकता हूँ कि बेटा जी आपको first day of your articleship, पहले एक महीना आपकी जनरल ट्रेनिंग्स होंगी as to your professional conducts, as to your professional behaviour, how to behave with client, how to talk professionally, how to write professional emails. ये सब आपकी, अगर आप किसी बिग फोर में जाते हैं तो वहाँ एक महीना तो आपकी ट्रेनिंग चलेंगी है, तो एक महीना आपके मस्त ज़िंदगी है, जी लेना उसको। फिर उसके बाद एक महीना ख़त्म होते ही आपका क्लाइंट लगेगा। क्लाइंट लगने का मतलब क्लाइंट आपको एलोकेट होगा। ऑडिट में जितने बच्चे जाएंगे क्लाइंट लोकेशन पे जाना होगा, वहाँ एक आपका सीनियर होगा और एक आपका, अगर आप बहुत ज़्यादा लकी हुए तो एक आपके साथ आपका एक को आर्टिकल होगा।
जो कि शायद ऐसा हो सकता है सेकंड या थर्ड ईयर का हो, फिर तो आप बहुत लकी हो, क्योंकि वो आपका बहुत ध्यान रखता है। जो सेकंड थर्ड ईयर का आर्टिकल होता है, क्यों? क्योंकि बेचारा बड़ा सताया हुआ होता है। तो जैसे ही वो तुमको देखता है, कह रहा हाँ ये नया परिंदा आया है, मैं इसका ध्यान रखूंगा, मैं इसको बताऊंगा, तो वो आपका ध्यान रखेगा। सीनियर तुम्हें कहेगा कि बेटा चल एक हज़ार वाउचर आज जरा तू लगा, इसकी सैम्पलिंग कर, सैम्पलिंग कर और सैम्पलिंग कर कर टेस्टिंग कर और सारे निकलवा और मेरे को शाम तक इसकी एक सेल बना के दे। वो एक हज़ार में से तुम सैम्पलिंग करोगे कोई सौ सैम्पल्स की और उसके बाद निकलवाओगे, आधे मिलेंगे आधे नहीं मिलेंगे, तुम छोटी छोटी बातें लेकर जाओगे और ऐसा हो सकता है वो डांट लगा दे। <laughs> तो आंसू मत ले आना अपनी आंखों में, और ये मत कहना मैं तो articleship करूंगा ही नहीं, यहाँ कोई कुछ बताता ही नहीं। ये होता है, मैंने देखा है कई बार बिग फोर के आर्टिकल्स एक या दो महीने में articleship छोड़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि इस बात का गुस्सा आ जाता है कि कोई कुछ समझाता ही नहीं। और रियलिटी है बेटा, रियलिटी है। आउटस्टेशन क्लाइंट्स भी लगेंगे, लड़कियों से भी बात कर रहा हूँ, सिर्फ लड़कों से बात नहीं कर रहा कि आउटस्टेशन क्लाइंट्स भी लगेंगे आपके साथ। आपको ऐसा भी होगा शायद गाइडेंस कम हो, ऐसा भी होगा कि शाम को ही वो बैठेगा आपके साथ आपका सीनियर, क्योंकि पूरा दिन भाई अपना काम कर रहा है, भाई की रिपोर्टिंग है ऊपर, और वो पूरा दिन अपना काम कर रहा होगा, वो शाम को तुम्हारे साथ बैठेगा। वो कहेगा चल आजा, सात आठ बज जाएंगे, तो कहेगा आजा बैठते हैं, और तब तुम क्या कहोगे, ओ मेरे को तो अब निकलना है, और वो सात आठ बजे टाइम देगा तुम्हें। तो ये भी बातें आएंगी। ये आइस ब्रेकर दे रहा हूँ तुमको, ये आइस ब्रेकर दे रहा हूँ। तो जब जो टाइम देना, थोड़ी देर उसके साथ बैठकर समझ लेना कि मेरे को करना क्या है। उसको कहना मेरे साथ एक प्लान डिस्कस कर लो, एक अप्रोच बता दो कि ये ये चीज़ें हैं, इनको ऐसे ऐसे करना है। पहले एक दो साल, ओ सॉरी, पहले एक दो महीने थोड़े टफ होंगे articleship के, और चीज़ें नहीं भी समझ में आएंगी, दैट्स परफेक्टली फाइन, कोई आपको जज नहीं कर रहा। बच्चे क्या सोचते हैं, समझना बेटा इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रहा हूँ इस टाइम। बच्चों को लगता है हम सब कुछ articleship में ही सीख जाएंगे। ये बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन है, मुझे भी थी। मुझे लगता था मैं सब articleship में सीख जाऊंगा। नहीं सीखो। articleship में आप बहुत बेयर मिनिमम सीखोगे, और articleship के एक्सपीरियंस को एक्सपीरियंस भी काउंट नहीं किया जाएगा। शायद आप बहुत ज़्यादा काम कर रहे हो articleship में थर्ड ईयर तक, एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट काम कर रहे हो आप पूरे थर्ड ईयर तक जाते, थर्ड ईयर आर्टिकल आपको एज अ CA काम करता हुआ मिलेगा। उसका रीज़न यही है क्योंकि उसकी जो ग्रूमिंग हुई है फर्स्ट और सेकंड ईयर में, वो बहुत ही ज़्यादा सख्त स्ट्रिक्ट ग्रूमिंग हुई है। इस बात को याद रखना। तो रोने मत लग जाना वहाँ पे। मेरे सीनियर्स भी ऐसे नहीं थे जो सर मेरे को सिखाते थे बिठा के। अगर आपको लगता है कि सर ये सारी बातें आपके सीनियर्स ने आपको समझाई हैं।
आपको खुद को सिखानी पड़ेगी, कोई नहीं सिखाए। सर अकाउंट्स के ये कॉन्सेप्ट्स आपके किसी सीनियर ने आपको बताए हैं, वो मदद कर देगा आप। हाँ ऐसे होता है, कुछ डाउट है पूछ लो, लेकिन ये मत सोचना कि वो एक घंटा बैठ के आपको अकाउंटिंग एंट्रियाँ बताएगा। वो बहुत, फिर तो बहुत देवता आदमी है अगर उसने बैठ के अकाउंटिंग एंट्रियाँ समझा दी तुमको, फिर तो उसके बेटा चरण छू लेना, वो देवता आदमी है जिसने बैठ के अगर तुमको अकाउंटिंग एंट्रियाँ दे दी। वो सेकंड थर्ड ईयर का आर्टिकल होगा जो तुम्हारी मदद कर देगा। सीए से मैं क्यों नहीं कह रहा, क्योंकि बेटा उसके पास काम ही इतना होगा कि तुम जब जाओगे ना लेके तो कहेगा यार बाद में आइयो। और उसकी भी गलती नहीं है, पूरा दिन बेचारा उसके ऊपर पार्टनर बैठा है और पार्टनर पूरा दिन उसको फ़ोन करके कह रहा है काम कहाँ पहुँचा, काम कहाँ पहुँचा, काम कहाँ पहुँचा, क्योंकि पार्टनर को क्लाइंट बोल रहा है कितनी, कब दे रहे हो रिपोर्ट, कब दे रहे हो रिपोर्ट, कब दे रहे हो, वो उसको फ़ोन कर रहा है और तुम जाकर उसको तंग करोगे, वो और गुस्सा होगा तुम पर। रियलिटी है ये, तभी समझ में आती है जब हम इस तरफ आए टेबल के, जब हम सीए क्वालिफाई करें तब समझ में आया यार कितना प्रेशर होता है बेचारे पे। वो देवता आदमी था, एक, एक दो थे मेरे भी सीनियर्स जिन्होंने एक्चुअली में मेरे को थोड़ा सा कंफर्ट किया वहाँ पे। वो एक ही दो लोग होते हैं बस, हर कोई नहीं होता। बैठा के समझा भी दिया, बता भी दिया कि भाई इस टाइम पे मत पूछा कर, जब पार्टनर मीटिंग चल रही होती है इस टाइम पे मत सवाल उठाया कर, मीटिंग के बाद उठा लिया कर, मीटिंग के बाद हमसे बात कर लिया कर। ये सारी चीज़ें ये ग्रूमिंग मैच्योरिटी लेकर आएंगी आप में। ये ऐसा कोई गलत नहीं है, वो आपको बोलने से मना नहीं कर रहा, लेकिन वो आपको ये कह रहा है कि मीटिंग में मत ये सवाल उठा, तू मीटिंग के बाद मेरे साथ बैठ जाइयो। तो इसमें कोई गलत नहीं है, वो आप ही की बेटरमेंट है, क्योंकि आप कोई ऐसी चीज़ पूछ लोगे जो शायद पूरी टीम के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर दे, तो वो इसलिए आपको बोलेंगे यार तू अभी मत कर, तू मेरे साथ बाद में बैठ जाइयो शाम को। तो articleship में थोड़ा मेच्योरली जाना, एक्सपेक्टेशंस को करेक्ट रखना, ये मत सोचना कि हर चीज़ आपको एक्सप्लेन करी जाएगी। आपको articleship को ट्यूशन मत समझना, कोचिंग मत समझना। articleship कोचिंग नहीं है आपकी कि वहाँ बैठ के आपको आपका पार्टनर सिखाएगा, और उसने अगर सिखा दिया तो भाई वो देवता आदमी है। अगर उसने बिठा के तुमको जर्नल एंट्रियाँ समझा रहा है, प्रोसेसेस समझा रहा है, फिर उससे बढ़िया तो पार्टनर या उससे बढ़िया तो तुम्हारा सीनियर है ही नहीं कोई, अगर उसने सिखा दिया तो। होते हैं बहुत अच्छे लोग भी होते हैं, मेरे पास, मेरे, मेरे साथ भी थे, उन्होंने मुझे भी सिखाया, लेकिन ज़रूरी नहीं है हर कोई सिखाएगा। articleship को छोड़ना मत। बच्चे क्या करते हैं, एक दिन डांट लग गई, अगले दिन उसने कुछ समझाया नहीं, गुस्सा आया, मैं छोड़ रहा हूँ articleship.
मैं घर पे बैठ के पढ़ाई करूँगा, सीए बनूँगा, बाद में काम करूँगा। वर्ल्ड वही रहेगा बेटा। articleship में जितने वो कहते हैं ना, कई बार थोड़ा सा हार्ड एनवायरनमेंट में ऑपरेट जब हम करते हैं ना तो हम उतने ही स्ट्रांग हो जाते हैं। जो articleship की प्रॉब्लम प्रॉब्लम्स है ना, अगर articleship में नहीं फेस करी वो सीए बनने के बाद फेस करोगे। तो ऐसा मत सोचना कि वो आएंगी नहीं दिक्कतें। जो articleship में नहीं आता वो सीए बनने के बाद अपने आप थोड़ी ना आ जाएगा। ये तो किताबें हैं, किताबें और प्रैक्टिकल वर्ल्ड बहुत अलग है। हम जितना मर्जी जोड़ लें, लेकिन जो प्रैक्टिकल वर्ल्ड की प्रॉब्लम्स है ना वो प्रैक्टिकल वर्ल्ड में ही आएंगी। क्लासेस मैनेज करनी है, ऑफिस मैनेज करना है, तो करना articleship. अगर कहीं बहुत ज़्यादा ख़राब एनवायरनमेंट हो तो स्विच कर लेना। फर्स्ट ईयर में स्विच अलाउड होता है। बहुत ज़्यादा ख़राब एनवायरनमेंट हो कि मतलब लोग अगर सही नहीं लग रहे, फिर स्विच करना। एक आध महीने में ये मत कहना कि यार मुझे कुछ बताया नहीं। मेरा अपना एक्सपीरियंस ये था सर जी, पहला client I was on out station, पहला क्लाइंट फर्स्ट मंथ ख़त्म हुआ, ट्रेनिंग्स ख़त्म हुई, प्रोफेशनल कॉन्डक्ट की ट्रेनिंग्स थी वो सारी, कोई ऑडिट की ट्रेनिंग नहीं होती, प्रोफेशनल कॉन्डक्ट की ट्रेनिंग होती है and how to use their software. First month of articleship I was sent to Pune for a month. कौन था मेरे साथ? एक मेरा सीनियर जो कि मैनेजर लेवल पे था और एक मैं। अब जो मैनेजर लेवल पे बंदा है वो टेन प्लस ईयर का एक्सपीरियंस लेके बैठा है, उसके पास ऑलरेडी इतना काम था कि सर जी वो मुझसे क्या ही बातें करता दिन में। अब सोच के देखो, एक पूरे क्लाइंट ऑफिस में दस बारह घंटे अकेले लैपटॉप के आगे बैठे हैं, जो ये भी नहीं पता कि करना क्या है, फर्स्ट ईयर का आर्टिकल, और बच्चे की उम्र इक्कीस साल, इक्कीस साल ही होती है ना हमारी आर्टिकल, बीस या इक्कीस साल के आसपास, या उन्नीस, क्या होती है articleship की उम्र यार, यही होती है ना कि सत्रह में तो हम बारहवीं से निकलते हैं और उसके बाद एक डेढ़ साल दो साल लगता है हमको वो करने में, तो इक्कीस साल, बीस इक्कीस साल, क्या समझ होती है बीस इक्कीस साल की, क्या करना है पता ही नहीं था। तो वहाँ अगर हम छोड़ दें चीज़ों को, या वहाँ पे हम क्विट मार दें कि यार ये तो कोई बता ही नहीं रहा, ऐसे थोड़ा होता है, चीज़ें ख़राब हो जाएंगी। थोड़ा सब्र किया, उनको खुद लगा, रात को बैठ गए, सुबह जल्दी बैठ गए, over the coffee over the tea समझ लिया उनसे, चाय पीने गए, अच्छा सर ये दिक्कत आ रही है, या अच्छा सर ये प्रॉब्लम आ रही है, कैसे करूं क्या करूं, बता दिया, हो गया काम। लेकिन वहाँ क्विट मार जाएंगे ना अगर हम, तो वो ज़िंदगी भर एक क्विट करने की हैबिट बन जाएगी। और मैंने ये अपने फ्रेंड्स कुछ थे मेरे, और अच्छा नहीं लगा, उन्होंने सीए ही छोड़ दी।
जस्ट बिकॉज कि articleship फर्म खराब थी। फर्म क्या खराब थी, लोग थोड़े खराब मिल गए, सीए छोड़ दी। क्यों यार, फर्म चेंज कर लो। और मन में डर बैठ गया कि यार कोई बताएगा ही नहीं, क्यों किसी ने कभी मेंटरिंग ली ही नहीं कि articleship हमारा घर नहीं है। समझ में आ गई बात? तो छोड़ मत देना और रोने मत लग जाना वहाँ पे। प्रॉब्लम्स आएंगी, they are just the beginning, face them, conquer them, move ahead. Every day is a new day and we have a lot to learn. Keep that in mind. हमें कुछ नहीं आता अभी, सिर्फ थ्योरेटिकल नॉलेज लेके जा रहे हो articleship. तो बचपना थोड़ा सा यहाँ पर जाकर एक कहते हैं ना, जब स्कूल के बाद कॉलेज जाते हैं तो एक थोड़ा सा चेंज होता है, कॉलेज के बाद जब ऑफिस जाते हैं तो बहुत चेंज होता है चीज़ें। तो याद रखना इन सारी बात, ये कहीं ना कहीं हेल्प करेगी, तो बैक ऑफ द माइंड में रखना। Be strong, don't cry like a baby there कि अरे मुझे तो बताया नहीं, मुझे तो बताया नहीं। Don't cry like a baby. बात समझ में आ गई? चलिए।